हेलो स्टुडेंट आज हम लोग क्लास टेंथ का चैप्टर पियर ओफ लिनेर एक्वेशन इन टू वैरियेबल एक्सरसाइज 3.5 विए प्रोब्लेम दिया तो हम लोग सबसे पहले क्या करना है पेर ओफ लिनेर एक्वेशन फॉर्म करना है उसके बाद उसको क्या करना है क्लिका करना है कोई भी अभी मातर से सव्फ करना है हम लोग ने थीन प्रगार का परणा करता है ऐख्याट अगर works करना है तो नहीं नहीं तौन करना है चलिए आगे देखते हैं a. part of monthly hostel charge is fixed and the remaining depends on the number of days one has taken food in mace when a student a. takes food for 20 days c. has to pay rupees thousand as hostel charge whereas a student b. who takes food for 26 days pay rupees 1180 as hostel charges find the fixed charge and cost of food per day c. p. do, see, what's the question. one can be a host and two types of charges a. fixed charge or a food per day? a. food per day charge mean that one is charge both with food for drink and food for drink food the charge keeps every day. so student a. how do you do सब्सक्राइब करते हैं और जो इस्टुडेंट भी है वो क्या करता है वह 26 डेस के लिए करते हैं और कितना रुपे करती है सब्सक्राइब करते हैं और फूड पर दे चार्ज कितना है तो चलिए देखते हैं यहां पर हम लोग देखते हैं सबसे पहले जो हम लोग को निकालना वह ही माल लेंगे लेट दर फिक्स्ट लेट दर फिक्स्ट चार्ज बी क्या हो जाएगा एक्स ठीक है फिक्स्ट चार्ज को हम लोग ने एक्स मान लिया एंड दर चार्ज ओफ फूड पर दे कि वाई और फूड फूड पर डे को क्या मलें लेट चार्ज जो रोज फूड का पैसा लगते हैं अब चले लिए अपर चेली हमनों क्या करेंगे एक्वेशन बनाएगे तो देखे फिक्स चार्ज तो एक महेन लिया एक्स ही रहेगा इसमें कोई चींढ नहीं हो फिक्स चा तो एक दिन का चार्ज कितना है वाई है तो बिस दिन का चार्ज कितना हो जाएगा 20Y हो जाएगा ठीक है यह एक दिन का चार्ज है तो बिस दिन के लिए खाना लिया तो कितना हो जाएगा 20Y ठीक है अब इक्वल टू टो टोटल कितना रुपया पिक किया किया एक हजार ठीक ह equation number इसको 1 माल नहींगे अब इसी परकार से ध्यान से देखेंगे ठीक है आप जो fixed charge है वो x होगा plus second student क्या करता है student b वो 26 दिन के लिए खाना लिए ठीक कितना दिन के लिए वो 26 दिन के लिए खाना लिए 1180 रुपे पे की तो कितना हो गया हम लोग का equation 1 माल ले इसको equation number 2 माल ले अब हम लोग को देखें हम लोग का क्या बन गया ये pair of linear equation बन गया अब हम लोग इसको किसी भी method से solve कर सकते हैं अब किसी method से solve कर सकते हैं लेकिन सबसे easy method होता है elimination method से आप असानी से कर सकते हैं देखिए इसमें x और x क्या है equalism है तो हम लोग यह पर असानी से cancel कर दें और value put कर सकते हैं y का value निकाल सकते हैं तो चलिए हम लोग क्या करेंगे elimination method से solve करते हैं तो यहाँ पर लिख देंगे by elimination method ठीक है हम लोग क्या करें लिए मिश्य मातल में यहां पर लिए देते हैं सब्ट्राक्टिंग किसे करें हम लोग 1 from 2 1 को किस से घटा ले 2 equation 2 से घटा ले ठीक है 1 from 2 मतलब equation 1 को घटा रहे equation 2 से घटा रहे तो चलिए from के बाद लोगो पहले लिखते तो equation 2 को हम लोग क्या करेंगे पहले लिखेंगे x plus 26y equal to 1180 अगर यहाँ पर हम लोग 1 लिखते हैं ठीक अगर यहाँ पर 1 लिखते हैं 2 लिखते हैं तो हम लोग क्या करते हैं पहले यहाँ गर यहाँ पर 1 रहता है और यहाँ पर 2 रहता है तो पहले equation 1 को लिखते हैं फिर 2 को लिखते हैं अब हम लोग इसमें क्या है इसका मतलब क्या है कि हम लोग 2 में से किसको घटा रहे है equation 1 equation 2 में से किसको घटा रहे equation 1 को ठीक है तो इसलिए उपर में equation 2 लिखिंग और नीचे में equation 1 लिखिंग equation उनके x plus 20y equal to क्या हो जाएगा 1000 अब देखिए अब देखिए अब देखिए x x तो cancel हो गया यहां क्या होगा देखिए plus minus minus करेंगे 26y में से 20 minus करेंगे तो क्या बचेगा 6y क्या बचेगा यहां पर देखिए 1180 में से minus करेंगे 1000 तो कितना बचेगा 180 y का value क्या से नहीं कालेंगे 180 divided by 6 cancel हो जाएगा 6 1 जा 6 6 3 जा 180 y बराबर कितना आ गया 30 अब हम लोग x बराबर कैसे नहीं कालेंगे y का value को put कर देंगे equation number 1 तो चलिए put कर देते हैं पर लिख देते हैं हम लोग putting the value of y in equation 1 हम लोग का equation 1 क्या था चलिए देखते हैं हम लोग का equation 1 है मैं आप लिख देता हम लोग का equation 1 क्या है x plus 20y x plus 20y equal to 1000 ठीक है यह हम लोग का equation 1 है हम लोग ने y का value इसमें put कर देंगे थी क्या हम लोग का value कितना है हम लोग का 30 आया हम लोग का value कितना है 30 हम लोग कर देंगे आपर एक्स प्लस 20 इंटू क्या हो जाएगा 30 equal to 1000 एक्स प्लस कितना हो जाएगा multiply करेंगे 20 और 30 को तो 600 आजाएगा equal to 1000 एक्स बराबर क्या हो जाएगा 1000 देखिए क्या आफ प्लस प्लस 600 इक्वरट उतल जाएगा तो माइनस 600 ठीक है तो एक्स बराबर कितना गया 400 ऑल्यों चार्ज किते अखिया करेंगा माता खई तो एक्स कितना गया 400 हम लोगा एक्स देलगा यमने ऑलग हो और fiक्स जार्ट पर डे चार्ज कितना था कितना है य माने तो य कितना है 30 था हम यहां पर लिख देंगे तो यह से लिख देते हैं फूड पर डे चार्ज कितना है हम लोग का 30 यह हम लोग का आंसर हो जाएगा फूड पर डे चार्ज हो जाएगा 30 तो हम लोग का आंसर यह हो जाएगा तो लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू